Welcome student. तो आज की वीडियो में हम सॉल्व करेंगे एक stepped bar को। तो चलिए जल्दी से स्टेप बार बना लेते हैं। तो यहाँ पर हम पार्ट डिज़ाइन में जाएंगे। इसके बाद आप यहाँ पर प्लेन पर क्लिक करेंगे, देन स्केच पर क्लिक करेंगे और यहाँ बना लेते हैं हम एक सर्कल। तो यहाँ पर मैंने सेंटर से सर्कल बना लिया है। देन कंस्ट्रेंट पर क्लिक करेंगे और इसको डायमेंशन दे देंगे। तो यहाँ मैं 120 mm दे रहा हूँ, यानी 12 सेंटीमीटर का डायमीटर होगा उसका। इसके बाद एग्जिट पर क्लिक करेंगे। एग्जिट पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पैड पर क्लिक करना है ताकि आप उसे डायमेंशन दे सकें। तो यहाँ पर मैं 200 mm की डायमेंशन दे रहा हूँ। तो ये हमारा पहला स्टेप तो बन चुका है। इसके बाद इसके ऊपर दूसरा स्टेप बनाने के लिए आपको ये ऊपर वाले फेस पर क्लिक करना है, तो ये सरफेस सेलेक्ट हो जाएगा। देन अगेन स्केचिंग करेंगे तो ये सरफेस घूमकर आपके सामने आ जाएगा, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे ये घूमकर सामने आ चुका है। अब अगेन आप यहाँ पर एक और सर्किल बनाएंगे सेंटर से और इसके बाद कंस्ट्रेंट पर क्लिक करेंगे और डायमेंशन दे देंगे। तो यहाँ मैं 80 लिखने के बाद एंटर कर रहा हूँ क्योंकि मुझे 80 की डिस्टेंस का बनाना है, सॉरी 80 के डायमीटर का बनाना है। और इसके बाद एग्जिट पर क्लिक करेंगे और इसको भी हम डायमेंशन दे देंगे, यानी इसको पैड कर देंगे यहाँ से। और अगेन यहाँ पर मैं फिर से 200 mm को डायमेंशन दे रहा हूँ। तो ये मेरा दूसरा स्टेप बन चुका है जो कि उससे कम डायमीटर का है। इसके ऊपर एक और बनाना है तो आप ऊपर वाला फेस सेलेक्ट करेंगे, देन अगेन स्केच पर क्लिक करेंगे और ये घूमकर सामने आ जाएगा प्लेन आपके, ये देखिएगा। और अगेन आपको यहाँ पर सर्किल पर क्लिक करना है, अगेन दूसरा सर्किल बनाना है और आप इसके बाद कंस्ट्रेंट पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर 60 mm लिखेंगे। एंटर करने के बाद आप एग्जिट कर दीजिएगा और एक्सट्रूड पर क्लिक करेंगे अगेन फिर से वही डायमेंशन देने के लिए। तो ये 200 की डायमेंशन मैं फिर से फीड कर रहा हूँ। तो ये हमारा स्टेप बार यहाँ पर बनकर तैयार हो चुका है, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे। तो चलिए जल्दी से इसको सेव कर लेते हैं। यहाँ पर आप फाइल पर क्लिक करेंगे, सेव पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको वो चेंज करना होगा। यहाँ कैटिया पार्ट लिखा है बट आप इसको IGS में सेव करेंगे। यहाँ पर ये देखिएगा आपको ऑप्शन दिख जाएगा IGS। IGS में हम इसको इसलिए सेव कर रहे हैं क्योंकि एक सिंगल कंपोनेंट है, असेंबली फाइल नहीं है, तो आप इसको IGS में सेव कर सकते हैं। और इसके बाद आप इसमें नाम दे दीजिएगा। यहाँ पर मैंने stepped bar इसका नाम दे दिया है और यहाँ पर मैं सेव कर दूंगा। सेव करने के बाद हम इसको बंद कर देंगे। तो यहाँ पर हमने ANSYS का यूज़र इंटरफेस ओपन कर लिया है जो कि है ansys workbench. तो अब हम यहाँ पर स्टैटिक स्ट्रक्चर पर डबल क्लिक करेंगे।
देन आप यहाँ इंजीनियरिंग डेटा में जाएंगे और आप देख सकते हैं यहाँ पर structure steel by default feed रहता है पहले से ही। अगर आप चाहें तो कोई भी मटेरियल यहाँ से ऐड कर सकते हैं, यहाँ की जो ANSYS की लाइब्रेरी है उससे भी ऐड कर सकते हैं और आप चाहें तो अपने खुद का मटेरियल भी ऐड कर सकते हैं इंटरनेट से प्रॉपर्टी देखने के बाद। बट हम स्ट्रक्चर स्टील पर ही एनालिसिस परफॉर्म कर रहे हैं, हम कोई मटेरियल चेंज नहीं कर रहे हैं। तो यहाँ से मैं इसको बंद कर देता हूँ। देन आप ज्योमेट्री पर राइट क्लिक करेंगे और जो आपने ज्योमेट्री बनाई है उसको इंपोर्ट कर लेंगे। ये IGS फाइल हमने सेव की थी तो उसको हम यहाँ से इंपोर्ट कर ले रहे हैं। ये देखिएगा यहाँ पर ग्रीन टिक आ चुका है, तो ये ज्योमेट्री हमारी इंपोर्ट हो चुकी है। इसके बाद आप मॉडल पर डबल क्लिक करेंगे, जो ज्योमेट्री हमने कैटिया में बनाई थी वो यहाँ पर आ चुकी है, आप देख सकते हैं। अब हमें यहाँ पर इसकी मैशिंग करनी है और बाउंड्री कंडीशन अप्लाई करनी है। तो चलिए, जैसे कि मैं यहाँ पर ज्योमेट्री को एक्सपेंड कर रहा हूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पर एक सिंगल पार्ट दिख रहा है, क्योंकि हमने एक सिंगल पार्ट बनाया था। अगर ये असेंबली फाइल होती तो यहाँ पर बहुत सारे पार्ट्स के नाम लिखे हुए आते। तो इसके बाद हम यहाँ पर मैश पर राइट क्लिक करेंगे और जनरेट मैश पर क्लिक कर देंगे ताकि हमारी मैश जनरेट हो जाए। तो ये मैश हमारी बहुत जल्दी जनरेट हो गई है और आप देख सकते हैं कि मैश की कंडीशन क्या है, जो कि बहुत ही ख़राब है। आप देख सकते हैं यहाँ पर कितने बड़े एलिमेंट बने हैं और जो आपके एलिमेंट है वो मोस्टली ट्रायंगुलर शेप में है। तो हम मैशिंग के साइज़ को थोड़ा और इम्प्रूव कर लेते हैं। तो इसके लिए आपको यहाँ पर मैशिंग पर राइट क्लिक करना होगा, इंसर्ट में जाएंगे और साइजिंग टूल का यूज़ कर रहे हैं हम यहाँ पर मैशिंग को इम्प्रूव करने के लिए। तो यहाँ पर आपको ज्योमेट्री सेलेक्ट करनी होगी, जिस भी पार्ट की आपको ज्योमेट्री इंप्रूव करनी है आप उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। बट मुझे यहाँ पर पूरे ही पार्ट की जो, जो, जो मैशिंग है वो इंप्रूव करनी है। तो यहाँ मैं सेलेक्ट पर क्लिक करूँगा और बॉडी सिलेक्शन वाले टूल पर क्लिक करूँगा और क्लिक करते ही ये पूरी की पूरी बॉडी एक साथ सेलेक्ट हो जाएगी। आप इसके अलावा ये भी कर सकते हैं कि आप यहाँ से बॉक्स सिलेक्शन लेने के बाद आप ड्रैग करके पूरी ज्योमेट्री को भी सिलेक्ट कर सकते थे। तो यहाँ मैं अप्लाई पर क्लिक करूँगा तो ये पूरी बॉडी हमारी सिलेक्ट हो चुकी है। इसके बाद आपको यहाँ पर डिफ़ॉल्ट जो साइज़ दिख रहा है एलिमेंट का वो देख सकते हैं आप, यहाँ पर 31 mm के आसपास है। तो यहाँ पर हम एलिमेंट के साइज़ को कम करेंगे। तो यहाँ मैं 5 mm ले रहा हूँ, यानी जो साइज़ होगा वो एलिमेंट का 5 होगा और 5 के आसपास होगा। तो ये दोनों सेटिंग करने के बाद आपको यहाँ पर वापस से मैश पे राइट क्लिक करना है और जनरेट मैश पर क्लिक करना है। अब ये वापस से मैशिंग करना शुरू करेगा विद इम्प्रूव मैशिंग साइज़, और थोड़ा सा टाइम लेगा ये यहाँ पर क्योंकि हमने मैशिंग के साइज़ को बहुत कम कर दिया है। तो जितनी छोटी आप मैश बनाते हैं उतना टाइम वो सिमुलेशन में और मैशिंग करने में लेता है। तो ये देखिएगा यहाँ पर मैशिंग बहुत ही ज़्यादा इंप्रूव हो चुकी है। अब आप देख सकते हैं कि मैशिंग के जो एलिमेंट्स हैं वो बहुत ही ज़्यादा छोटे हो चुके हैं। तो चलिए अब आगे का प्रोसीजर स्टार्ट कर लेते हैं। तो आप इसके बाद हम यहाँ इसको रोटेट करेंगे और फिर से हम फेस सिलेक्शन पर क्लिक करेंगे जो कि ये वाला है, यहाँ पर क्लिक करेंगे। देन यहाँ पर हम फिक्स सपोर्ट लगाएंगे और जो अपोजिट साइड है वहाँ पर हम लोड लगाएंगे। तो हम इस बार को Tensile और compressive Load के लिए टेस्ट करना चाह रहे हैं कि जब Tensile Load लगेगा तो क्या बिहेवियर होगा और compressive Load लगा, लगेगा तो क्या बिहेवियर होगा। तो यहाँ पर मैंने फेस पर क्लिक किया। फेस पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर स्टैटिक स्ट्रक्चर पर राइट क्लिक करेंगे, इंसर्ट में जाएंगे और यहाँ पर लिखा हुआ दिख जाएगा फिक्स सपोर्ट। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये वाला फेस ऑटोमेटिकली सिलेक्ट हो जाएगा और ये रिप्रेजेंट करेगा आपके फिक्स सपोर्ट को। ये ब्लू पोर्शन आप देख रहे होंगे, यहाँ ब्लू पोर्शन है और ब्लू पोर्शन रिप्रेजेंट कर रहा है फिक्स सपोर्ट को। ओके, तो यहाँ फर्स्ट फेस यानी एक फेस सेलेक्ट हो चुका है, तो फिक्स सपोर्ट हमारी लग चुकी है। अब हम इसको थोड़ा रोटेट करेंगे और इस वाले फेस पर हम लगाएंगे लोडिंग कंडीशन। तो अगेन मैं ये वाला फेस सेलेक्ट कर रहा हूँ, उसके बाद आप राइट क्लिक करेंगे, इंसर्ट में जाएंगे और फोर्स पर क्लिक करेंगे तो ये फेस ऑटोमेटिकली सेलेक्ट हो जाएगा। ये देखिएगा फेस सेलेक्ट हो गया है। इसके बाद आप यहाँ पर जो मैग्नीट्यूड है लोड का यानी फोर्स का वो लगाएंगे। तो यहाँ पर देखिएगा डायरेक्शन से के ऊपर यहाँ मैग्नीट्यूड, तो यहाँ देखिएगा यहाँ आपको मैग्नीट्यूड दिख जाएगा और यहाँ पर ज़ीरो लिखा है तो यहाँ पर मैं टेन थाउजेंड लिख रहा हूँ। तो यहाँ पर मैंने टेन थाउजेंड यानी टेन किलो न्यूटन का लोड यहाँ पर लगा दिया है। और अगर आप चाहें तो डायरेक्शन भी देख सकते हैं, ये देखिएगा डायरेक्शन बाहर की डायरेक्शन में है यानी आउटवर्ड डायरेक्शन में है, तो ये एक तरीके से टेन, Tensile Load की कंडीशन होगी। तो यहाँ पर हमने फिक्स सपोर्ट और लोडिंग कंडीशन लगा दी है। इसके बाद हम सॉल्यूशन पर राइट क्लिक करेंगे, इंसर्ट में जाएंगे, डिफॉर्मेशन में टोटल डिफॉर्मेशन सेलेक्ट कर लेंगे। अगेन सॉल्यूशन में जाने के बाद, इंसर्ट में जाने के बाद आप स्ट्रेस में जाएंगे और इक्विवेलेंट स्ट्रेस सेलेक्ट कर लेंगे। तो ये दो पैरामीटर है जिनको हमें कैलकुलेट करना है। आप सॉल्यूशन पर राइट क्लिक करेंगे और सॉल्व पर क्लिक करेंगे तो ये सॉल्यूशन करना स्टार्ट कर देगा और इन दोनों पैरामीटर के लिए आपको रिजल्ट दे देगा। थोड़ा सा टाइम लेगा ये सिमुलेशन को सॉल्व करने में, क्योंकि जो मैश का साइज़ है वो थोड़ा छोटा कर दिया हमने यानी इंप्रूव कर दिया है। तो जितना ज़्यादा मैश का साइज़ इंप्रूव रहेगा उतने ही रिजल्ट आपको सही मिलेंगे और सिमुलेशन में थोड़ा टाइम ज़्यादा लगेगा। तो ये यहाँ पर हमारे रिजल्ट सॉल्व हो चुके हैं। तो चलिए आप टोटल डिफॉर्मेशन पर क्लिक कर लेते हैं। ये है हमारे टोटल डिफॉर्मेशन के रिजल्ट जो कि कुछ इस तरीके के हैं। तो इसको हम और स्मूथ वे में देख लेते हैं। आप यहाँ क्लिक करोगे और नो वायर फ्रेम पर क्लिक करोगे तो ये है रिजल्ट्स। इसके अलावा अगर आप देखना चाहते हैं कि ओरिजिनल कंपोनेंट क्या था और वो डिफॉर्म होने के बाद कहाँ मूव हो चुका है तो आप यहाँ पर फिर से क्लिक करेंगे। आप सेकंड ऑप्शन चूज कर सकते हैं, शो अनडिफॉर्म्ड वायर फ्रेम। तो ये वायर फ्रेम के थ्रू दिखा देगा। ये देखिएगा जो अब ये रिंग आ गए हैं बाद में, ये ओरिजिनल शेप को दिखा रहे हैं जो कि यहाँ है और यहाँ है। तो ये ओरिजिनल शेप को दिखाते हैं कि डिफॉर्म होने से पहले वो यहाँ पर कहीं था और ये एक्सटेंड हो गया है, मतलब बाहर की ओर शिफ्ट हो गया है। क्योंकि हमने इस पर Tensile Load लगाया तो डेफिनेटली उसकी थोड़ी बहुत लेंथ बढ़ती है according to the loading condition. तो आप एनिमेशन प्ले कर कर भी देख सकते हैं। ये देखिएगा ओरिजिनल कंपोनेंट यहाँ पर था बट ये बाहर की ओर शिफ्ट हो रहा है लोड लगने पर। तो अब मैं इसको एनिमेशन को स्टॉप कर देता हूँ। इसके बाद स्ट्रेस का रिजल्ट देख लेते हैं। तो यह है स्ट्रेस का रिजल्ट और आप यहाँ देख पा रहे होंगे, अगर मैं इसको थोड़ा जूम कर दूं और ये देखिएगा मैं इसको जूम कर रहा हूँ तो यहाँ पर आप एक रिंग देख रहे होंगे। तो यही रिंग जो है यहीं से आपका जो कंपोनेंट है वो मैक्सिमम चांसेस हैं फेल होने के, क्योंकि आप यहाँ कलर कॉन्टूर के थ्रू रिजल्ट देख सकते हैं, यहाँ मैक्सिमम डिफॉर्मेशन होगी। और you can say हम स्ट्रेस का रिजल्ट देख रहे हैं तो यहाँ पर हमारी सबसे ज़्यादा स्ट्रेस कंसंट्रेशन होगा जो कि रेड कलर है। तो ये यहाँ पर कहीं हमारा सबसे ज़्यादा स्ट्रेसेस जनरेट हो रही होंगी, तो टूटने के चांसेस भी हमारे यहीं से ज़्यादा होंगे। ओके, इसके अलावा अगर आप टोटल डिफॉर्मेशन देखेंगे तो डिफॉर्मेशन सबसे ज़्यादा यहाँ होंगी, बट जो टूटने के चांसेस हैं वो यहाँ कहीं होंगे। चलिए तो अब हम लोडिंग कंडीशन को चेंज कर लेते हैं। ये तो थे Tensile लोडिंग के रिजल्ट। अब हम सेम लोडिंग कंडीशन लगाएंगे but in a compressive manner. तो हम वापस से फोर्स पर जाएंगे और सिर्फ फोर्स की डायरेक्शन को चेंज कर देंगे। तो जहां पर आपने ये 10,000 न्यूटन फीड किया था उसके जस्ट नीचे आपको डायरेक्शन का ऑप्शन दिख जाएगा। आपको सिर्फ यहाँ पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ रेड कलर और ब्लैक कलर का ऑप्शन दिख जाएगा। आप इनमें से किसी भी एक पर क्लिक करेंगे तो ये जो एरो है यहाँ पर, जो लोडिंग की एरो अभी आपको आउटवर्ड डायरेक्शन में दिख रही है वो चेंज हो जाएगी। तो देखिए मैं यहाँ ब्लैक वाले पर क्लिक कर रहा हूँ तो आप ये एरो इनवर्ड डायरेक्शन में हो गई है, यानी कि अब जो ये कंपोनेंट है it is subjected to a compressive load. तो यहाँ पर आप अप्लाई पर क्लिक करेंगे, अब आप जो आपका लोड है वो compressive डायरेक्शन में लग चुका है। इसके बाद अगेन आप सॉल्यूशन पे राइट क्लिक करेंगे और फिर से सॉल्व करेंगे with the different loading condition. बाकी सारी चीज़ें सेम है, जो लोड है अभी भी 10,000 न्यूटन का है और फिक्स भी उसी जगह से है वो, बट सिर्फ हमारी लोड की जो डायरेक्शन है वो चेंज हो गई है। पहले वो Tensile थी, अब वो compressive हो गई है। ओके, तो रिजल्ट हमारे यहाँ पर सॉल्व हो चुके हैं। तो चलिए अब हम जल्दी से क्लिक कर देते हैं टोटल डिफॉर्मेशन पर। तो ये है हमारे टोटल डिफॉर्मेशन के रिजल्ट और आप देख सकते हैं रिंग आप यहाँ पर देख रहे होंगे, वायर फ्रेम वाली रिंग है जो कि शो कर रही है कि कंपोनेंट पहले आपका यहाँ पर था, बट जब आपने compressive Load लगाया तो वो अंदर की डायरेक्शन में शिफ्ट हो गया है। तो मैं एनिमेशन प्ले कर कर दिखा देता हूँ आपको। ये देखिएगा कि कंपोनेंट पहले आपका यहाँ पर था ओरिजिनली, बट जब compressive Load लगा तो ये थोड़ा सा अंदर की साइड शिफ्ट होगा और टोटल डिफॉर्मेशन आप यहाँ से देख सकते हैं। जो मैक्सिमम डिफॉर्मेशन होगी वो आपको यहाँ पर कलर कॉन्टूर के थ्रू दिख जाएगी कि कहाँ पर कितनी कितनी डिफॉर्मेशन हो रही है। With the help of this colour contour graph you can see, and now click on the stress result, तो यू कैन सी अगेन तो जो रिंग है आपको यहाँ दिख रही होगी। अगेन मैं इसको थोड़ा जूम कर देता हूँ, ये देखिएगा अगेन आप देख पा रहे होंगे तो जो compressive Load है उसमें भी हमारे फेलियर के चांसेस यहीं से है, जैसे कि हमारे Tensile लोडिंग में था। तो आप चाहें तो इस रॉड को अगर आपको थोड़ा सा सेफ बनाना है तो यहाँ पर कुछ चैम्फर टाइप का कुछ अरेंजमेंट आप लगा सकते हैं, क्योंकि ये सडन चेंज हो रहा था ज्योमेट्री में, तो मे बी ये चांसेस हैं फेल होने के, क्योंकि क्रॉस सेक्शन एरिया कम है और सडन चेंज हो रहा था। तो ये कुछ तरीके हैं डिज़ाइन को सेव करने के लिए, आप पहले से ही चेक करके पता लगा सकते हैं कि कहाँ से कंपोनेंट फेल होने वाला है और आप वहाँ पर अपने डिज़ाइन को थोड़ा इंप्रूव कर सकते हैं। तो ये था एक stepped bar का tensile and compressive load analysis. तो आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। फ्यूचर में इसी तरीके की वीडियोस को देखने के लिए please subscribe the channel. Thank you for watching.
Thank you for watching. Please subscribe the channel for more related videos.